Uttar Pradesh के झांसी में कल इंडिया गठबंधन की संयुक्त महारैली आयोजित हुई। इस रैली में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और samajwadi party सुप्रीमो अखिलेश यादव शामिल हुए।
अब मैं अनुरोध करूंगा यहाँ के प्रत्याशी आदरणीय pradeep jain aditya जी से मंच पर उपस्थित हमारे दोनों नेता आदरणीय राहुल गांधी जी, आदरणीय अखिलेश यादव जी से मंच आसीन संकेत और आप लोगों के समक्ष अपना स्वागत भाषण कम शब्दों में प्रस्तुत करें।
रैली में राहुल गांधी ने कार्यकर्ताओं को बब्बर शेर बताया। उन्होंने कहा कि आमतौर पर जंगल में बब्बर शेर अकेले रहते हैं, लेकिन यहां इंडिया गठबंधन के हजारों बब्बर शेर एक साथ मौजूद हैं। वहीं अखिलेश ने कहा कि बीजेपी का ग्राफ अब गिरता जा रहा है।
आदरणीय प्रदीप जैन।
ये चार चरणों की जीत और झांसी के लोग बीजेपी की विदाई की तैयारी कर रहे हैं। राहुल ने केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि ये लोग शहरों में स्मार्ट सिटी के नाम पर छाते लटका दिए। कोविड का समय था तो देश में हजारों लोगों की मौत हुई। कोविड के बीच में नाच गाना हो रहा था और थाली बजाई जा रही थी, लेकिन जब थाली ने काम नहीं किया तो प्रधानमंत्री मोबाइल की लाइट जलाने की बात करने लगे।
पावन धरा पर हजारों की संख्या में
यही इनका काम है। जब आपकी जमीन छीनने का समय आता है तो इन्हें एक सेकंड का भी समय नहीं लगता है।
देश के श्रद्धेय बुजुर्गजन, नौजवान भाइयों,
इधर उधर की बातें कर दो मिनट में आपकी जमीन हड़प लेते हैं।
और इस देश के एक ऐसे नेता जिन्होंने हर देश के कोने में हर आम आदमी का दुख दर्द जाना और उसे कांग्रेस की गारंटी में बदला, ऐसे हमारे देश के होने वाले प्रधानमंत्री श्री राहुल गांधी जी, हर दिल युवा अजीज जिनके नाम से युवाओं के
राहुल बोले, इस बार का चुनाव संविधान बचाने का चुनाव है।
हर युवा की
संविधान के बिना देश के गरीब लोग कहीं के नहीं रहेंगे।
मिले, ऐसे हमारे
जिस दिन संविधान चला जाएगा उस दिन आपका सब कुछ चला जाएगा।
श्री अखिलेश यादव जी
इंडिया गठबंधन इस संविधान की रक्षा कर रहा है।
खुद अपने आप को प्रत्याशी
बीजेपी मोदी देश के संविधान को खत्म करना चाहते हैं और उसे फाड़कर फेंक देना चाहते हैं।
दुनिया में गौरवान्वित किया है।
झांसी से रानी लक्ष्मीबाई की कर्मभूमि से कहना चाहता हूं कि हमारे संविधान को दुनिया की कोई ताकत खत्म नहीं कर सकती है।
मंच पर उपस्थित
इन्होंने 22 अरबपतियों का 16 लाख करोड़ रुपए का कर्जा माफ किया है।
हमारे साथीगण,
उन्होंने आगे कहा कि हमने यूपी की सरकार के वक्त किसानों का बहत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्ज माफ किया था।
आप लोग शांति से
यूपीए की सरकार ने bundelkhand पैकेज दिया था।
दो मिनट
वो पैकेज सात हजार करोड़ रुपए का था।
अखिलेश यादव
16 लाख करोड़ रुपए का मतलब है कि आप bundelkhand को 240 बार 7 करोड़ रुपए दे सकते हैं। इंडिया गठबंधन ने अब मन बना लिया है कि इन्होंने बीजेपी जितना पैसा उद्योगपतियों का माफ किया है, हम उतना पैसा गरीबों को देंगे। आपको जो कहना है कहो, हमें जो करना है हम करने जा रहे हैं।
सारे लोग जानते हैं
हमारी सरकार आएगी तो हम गरीब परिवारों की लिस्ट तैयार करेंगे।
और मैं देख रहा हूं
इसमें सभी लोगों को शामिल किया जाएगा।
व्यक्ति
ये काम दुनिया की किसी सरकार ने आज तक नहीं किया।
ने अपनी बेपनाह
वो 22 अरबपति बना रहे हैं, हम करोड़ों लखपति बनाने जा रहे हैं।
बनाया,
हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और फिर उसके बैंक अकाउंट में हर साल एक लाख रुपए भेजा जाएगा। एक जुलाई को झांसी में लाखों लोग जागेंगे। सरकार सबके बैंक अकाउंट में आठ हजार पाँच सौ डाल देगी। इसी तरह से हर महीने करोड़ों लोगों के बैंक अकाउंट में आठ हजार पाँच सौ डाले जाएंगे। किसानों का जिक्र करते हुए राहुल ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने आप पर जीएसटी लागू की, नोटबंदी लागू की। नरेंद्र मोदी ने देश के बेरोजगार युवाओं को कहा कि भाइयों और बहनों, नाले में पाइप डालो, उसमें से गैस निकलेगी और आप उससे पकौड़े तलो। हम युवाओं के लिए एक कानून लेकर आएंगे। हम सारे युवाओं को पहली नौकरी का अधिकार देंगे। ये अधिकार हर जगह मिलेगा। इसमें युवाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी। हम करोड़ों युवाओं को अरबपति बनाएंगे, करोड़ों महिलाओं को लखपति बनाएंगे। हम आपके जेब में बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपए डालना चाहते हैं।
अब मैं आमंत्रित करूंगा Uttar Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री और samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष, युवा दिलों की धड़कन, परम आदरणीय।
वहीं अखिलेश यादव ने कहा कि जो लोग किसानों की आय दोगुनी करने की बात कर रहे थे, वो इन्हें लूटने का काम किए हैं। बीजेपी की सरकार में हमारे देश का किसान संकट में चला गया। किसानों की आय भी दोगुनी नहीं हुई, उल्टा डीजल बिजली महंगी हो गई है। किसानों की लूट हो गई। किसान जब खाद की बोरी लेकर आया तो उसमें से भी चोरी हो गई। ये सरकार किसानों के लिए काले कानून लेकर आई, किसानों को आंदोलन पर उतरना पड़ा। यूपी की सरकार ने bundelkhand को जो सुविधाएं दी थी, इन्होंने उसे भी रोक दिया। यूपी में अगर किसानों ने सबसे ज्यादा आत्महत्या की है तो वो यही bundelkhand का इलाका है। बीजेपी के लोग इस बार bundelkhand को खंड-खंड कर देंगे। सपा के मुखिया ने कहा कि इन्होंने नौजवानों को भी धोखा दिया, उन्हें नौकरियों से दूर कर दिया। यूपी में जितनी भी परीक्षाएं हुई सबके पेपर लीक हो गए। इन्होंने आपकी नौकरी तो छीन ही ली है, आपके जीवन के एक तिहाई हिस्से को भी बर्बाद कर दिया है। इन्होंने देश में इतनी महंगाई बढ़ा दी कि सब लाचार हो गए हैं। हमारी सरकार आएगी तो हम जीएसटी को बदल देंगे। देश में पांच अलग-अलग टैक्स नहीं होगा।
मैं अपनी bundelkhand की जनता को
अग्निवीर योजना को हम उठाकर कूड़ेदान में फेंक देंगे।
प्रणाम करके मैं आप सबसे निवेदन करता हूं, वंदन करता हूं कि आप ये लड़ाई संविधान और सम्मान की है, इसमें हम आपको एकजुट होकर के इंडिया गठबंधन की सरकार बनाने का काम करें। इंडिया गठबंधन किसानों, बेरोजगार युवाओं का सम्मान करने वाली सरकार बनेगी और इंडिया गठबंधन की सरकार को कोई रोकने वाला नहीं है। हम आपको आने वाली 20 तारीख में पूरी ऊर्जा के साथ पंजा वाला बटन दबाने का काम करें, इंडिया गठबंधन की सरकार बनाने का काम करें। जय समाजवाद, जय इंडिया गठबंधन, जय Congress.
इसी क्रम में मैं अनुरोध करना चाहूंगा यहाँ के पूर्व सांसद आदरणीय चंद्रपाल जी को कि दो मिनट में आके, चंद्रपाल यादव जी को कि दो मिनट में आके अपनी बात रखने का कष्ट करें। आदरणीय चंद्रपाल यादव जी। Congress party.
आज।